प्यारे बचो मैं हूं गुरू नितेश आज हम लोग क्लास एट का एक्सराइज 11.6 से क्वेशन नमर 5 सौल कर रहे हैं Q5 करता है Daniel is painted the walls and ceiling of a cube-wide hall with length, breadth and height of 15 meter, 10 meter and 7 meter respectively मतलब कि एक hall को उसको paint करना है जिसका length दिया हुगा है 15 meter, breadth जो है 10 meter और height जो है 7 meter अब करता है, from each cane of paint, 100 meter square of area is painted करता है कि एक जो paint करने के लिए जो cane है, cane बना मतलब डबबा आता है, एक डबबा 100 meter square को paint कर सकता है तो how many canes are painted, will see need to paint the room करता है कि cane का कितना डबबा चाहिए ताकि वह पूरे room को अच्छे से paint कर ले एक डबबा 100 meter square को paint करता है, ठीक है, तो जब हमको paint करना है तो इसे पहले वाले question में भी हम लोग देखे होंगे कि जब हमको paint करना है, तो paint तो हम लोग first पे करते नहीं है तो हमको मिल जाएगा कि हमको कितने cane की आव सकता है, ठीक है तो हम इसका surface area निकालेंगे, तो surface area होगा 2 into LB plus BH plus HL तो यह हो जाएगा 2 into 15 into 10 plus 10 into 7 plus 7 into 50 तो यह हो जाएगा 2 into 150 plus 70 plus 105 अब सबको हम लोग add कर देंगे तो यह आजाएगा 2 into 325 तो यह आजाएगा 650 meter square यह total area आगया अब इसमें से हमको क्या करना है, रूफ के area को जो जमीन होता है, उस पे तो paint नहीं किया जाता है उस area को subtract करना है, तो area of base यह रूफ जो भी बोले वो हो जाएगा L into B बराबर हो जाएगा 15 into 10 बराबर हो जाएगा 150 meter square तो total remaining area बराबर होगा, क्या हो जाएगा? 650 meter square minus 150 meter square बराबर 500 meter square अब दिया हुआ है, एक cane जो है, एक cane जो है, वो 100 meter square को paint कर सकता है तो total number of canes बराबर हो जाएगा, total area upon one canes area बराबर क्या हो जाएगा? 500 upon 100 बराबर 5 canes तो इसका मतलब पूरे room को paint करने के लिए, जो Daniel के पास cube wide hall है, उसको paint करने के लिए, उसको 5 cane किया हो सकता पड़ेगी अगर एक cane से 100 meter square paint होता है, जैसा कि question कह रहा है, thank you